पार तो नमस्कार दोश्तों स्वाव तो आपका केके नर्सिंग के लाशेज में तो आज हम स्टार्ट करेंगे oxygen inhalation यह oxygen therapy ठीक है तो बात करते है oxygen क्या होता है oxygen जो गैस होती है वो क्या होती है क्या होती है और कुछ गया होती है ट्स ए क्राऊल यस अग्या है क्या होती ऑर और लेक्स चिर्ण है तो अब इसमें नेक्ट अम बात करते हैं की oxygen की concentration, oxygen की concentration environment में कितनी बलोगी मिलती है, or to concentration, or to concentration present in environment, environment में कितनी present रहती है, तो oxygen environment में रहती है, 21%, ठीक है, और net बात करें, कि oxygen pressure, oxygen pressure present मिलता है, environment में कितना मिलता है pressure, तो इसका pressure रहता है, 100 से 150 mm of Hg, अब बात करें, oxygen concentration, body के अंदर, या pressure की बात कर लेते हैं, पहले, or to pressure, present in body, तो body के अंदर pressure की बात करें, तो इसके अंदर मिलती है, 100 mm of Hg, अंदर mm of Hg, ठीक है, next इसकी concentration की बात करें, or to concentration, present in body, body के अंदर कितनी अरती है, तो इसमें देखने को मिलती है, 80 से 100% के बीच में क्या concentration देखने को मिलती है, बोडी के अंदर, अब next, इसमें बात करते हैं, कि जब हम inspiration, मतलब की inhalation और exhalation करते हैं, तो कितनी oxygen अपन लेते हैं, एक breathe के अंदर कितनी oxygen लेते हैं, और कितनी अपन छोड़ते हैं, उसकी बात करते हैं, तो during inspiration, during inspiration inl करते हैं, तो कितने percent करते हैं inl, 21% करते हैं हम, और इसमें excal की बात करें, 16% करते हैं, अब बात आ जाती है, हमने शके अंदर inl, biat किया था 21% किया है, और evangel कर रहे हैं, 16% कि जो बचा है जो difference 5% का वो कहां चला जाता है वो oxygen कहां चली जाती है तो उस oxygen का क्या होता है metabolism होता है metabolism हो जाता है और metabolism होने के बाद क्या होता है कि carbon में convert होकर किसके साथ जुड़ जाती है oxygen के साथ तो क्या बन जाता है carbon dioxide बन जाता है उसके तुर्ट क्या होती है बाहर निकल जाती है ठीक है अब नेक्ट हम बात करते हैं एक इंपोर्टेंट बात कर लेते हैं पहले कि जब हम ऑक्सिजन देते हैं किसी को तो ऑक्सिजन हमेशा क्या करते हैं हुमीडिवाई से देते हैं मतलग कि मोस्टर टाइब ऑक्सिजन जान इसे इरिटेट होंगे और क्या विक्स मेमरें डेमेंज होंगे चांसिज रहते हैं तो इन्पोर्टेंट पॉइंट इसमें इसमेडिफिकेशन कि अबडिफाइड वॉटर कि अब इसका करते हम ऑक्सिजन और वेज कि यू हमेडिफाइड ठीक है हमेडिफाइड ओप्शिन देंगे हम क्योंकि किसके लिए प्रेवेंट मिकस मेंब्रेन मिकस मेंब्रेन को बचाने के लिए और प्रेवेंट इरिटेशन इरिटेशन के लिए इसलिए हम क्या करेंगे ऑक्सिजन को हम देंगे मतलों कि हमीडिफाइड ओक्सिजन हम देंगे नेक्ट बात करते हैं दूसरी गैस की शियोटू की कार्वन डाय ऑक्सिजन की बात करते हैं परजेंट एंवायरमेंट में कितनी मिलती है परजेंट परजेंट इनवायरमेंट एंवायरमेंट में अगर शियोटू की बात करें तो सियोटू मिलती है एंवायरमेंट में 0.03% ठीक है और नेक्ट हम बात करें इसकी की एक्जेल करते हैं एक्जेल इन रेस्पिरेशन तो कितनी एक्जेल कितनी बाहर निकालते हैं हमने तो हमने वह पहले भी देखा कि इसमें 5% हम क्या करते हैं बहार निकालते हैं जो हमने बताया तो 5% रह जाता है वह एक जहल से हम क्या करते हैं को बहार निकालते हैं अब इनकी इंडिकेशन की बात कर लेते हैं कि इंडिकेशन कि में यूज किया जाता है तो बात करें फर्ष्ट लेप्रोस्कॉपी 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 में क्या जाता है कोई एक्जामनेशन क्या जाए डियागनोसिस परपस के लिए तो उसके लिए हम क्या करते हैं श्योटू का यूज करते हैं श्योटू को क्या करते हैं इंफलेट करते हैं पर किंदर डालते हैं कहा पर ilo है अ की joy lag एक डॉटald करते हैं इसको डालते हैं इसका डालने का खालन क्या रहता है कि जिसका अग्जैमिनेशन कर रहा है यह इद यह इस क्या होती है लिजयर विजय लाइज होती है कि लियाज कर रहे है कि लिए इसके हम यूज क्या जाता है अंदर इसको इंकलेट डाला जाता है यह सेकेंड बात करे है इसको कि हमें टुबेक्टोमी करनी हो थीक है किशनाuciones है बात करें इसकी लेप्रोस्कोपी है सर्जरी करनी हो ठीक है अ-जैप्रोस्कोपी क सर्जरी करनी है लेक्षा canhra ऑब्त तो हम बात करें की क्राय। उसके दोवरान करते हैं उसका यूज करते हैं क्राइब सर्ज़िरी में सबसे भष्ट जो प्राइवरिटी अम देंगे कौन सी ज़िए इसको देंगे एंट हैं यह ड然 and nitrogen oxide को कि यह हो गया हमारे इंडिकेशन की बात हो गई और नएक तक हम बात करें कि जो हमने क्या किया है इंफ्लेट की है जो हमने शियो टू अंदर डाली है शरीर के एक्जैमिनेशन करने के लिए उसको हम भार कैसे निगा लेंगे किया किए इसको क्या क्रेंगे एक्स क्टुब करेंगे मतलब की भहार निकालेंगे यह क्या नंदर नर्शिंग औफिजर है उसकी प्रविर्प्रेस हो प्रेंट एक्ट क्या रहे गा उसका क्या क्या रहेगा ऊसुри करेंगे तो हम है कि क्या करेंगे जो पेट के अंदर हमने डाल लिए उसका क्या करेंगे हम मुमेंट कराएंगे यहां क्या बोल सकते हैं अगर तब भी गैस बहार नहीं निकलती है तो सैगन रहेगा हम मसाज करवाएंगे मसार टू एब्डोमन ठीक है अगर तब भी गैस भार नहीं निकलती है तो थर्ड ओप्शन रहेगा हम एस्पिरेट करेंगे किसके दोवारा बाइदा सीरिंज के दोवारा किसके दोवारा बाइदा सीरिंज के दोवार एस्पिरेट करेंगे है और फोर्द अगर तब्र गैस बहार नहीं निकल दिये तो हम क्या करेंगे उसको आडभी करेंगे किसको वॉसर ważne निकल रही जो प्राइवियटी बेस हो गया थीक एंपुलेट करें पेशेंट को मसाज करेंगे अपडोमन पर एश्पिरेट करेंगे सीरिंज के दोवारा तो नेक्ट अगर बात करें आप स्लेंडर की बात करते हैं ऑक्षियन और नाइट्रोक्स ऑक्साइड की बात करते हैं तो क्या कि सिलेंडर्स की बात करते हैं तो फर्ष्ट देखते हैं हम और तो सिलेंडर कि फर्ष्ट देखते हैं वर्ट चिलेंडर इसकी अगर कलरड की बात की जाए तो ओट्चु हुआ यसका क्या कलर कोड रहता है वह क्या रहता है ब्लैक क्या रहती है ऑफ मर्डी रहती है और वाइट के रहता है जाद में टोप रहता है अब जहें को यह हो गया हमारा सेलेंडर ठीक है इसमें के रहता है यह जो है यह क्या रहता ब insurance बोड़ी रहता है और इसकी बात करें यह कौन से रहता है यह वाइट पार्ठ रहता है मलग की सको क्या बहुत हुरे है त्थ runner का यह किकरें और इसमें सिलेंडर में अगर बात करें तो जो ब्लैक पार्ट होता है उसके अंदर ऑक्सिजन कितने परसेंट होती है 90 परसेंट होती है उसके अगर बात करें उसमें क्या रहता है हीलियम गैस रहती है हीलियम गैस परजेंट होती है और हीलियम गैस का इसके साथ क्या रिलेस यह होता है कि जो हम- ऑकिसी को देनी हो फाइव लीटर में देनी हो तो उसको क्या करता है यह टोuman करने के लिए यह किसके लिए काम आती है है लोर्यotte करने के लिए अगर इसके अंदर हिलियम गैस अगर नहीं डाली जाए तो अगर किसी पेशेंट देना अच्छानक रहता है अगर उसके अंदर पढ़ जाएंट है तो क्या रखती है कि फ्लोरेट को मेंटेन करती है तो फाइव लिटर ये उसके अंदर डिलिवर करेंगी ठीक है डिलिए है नेट बात करते हैं के शियोट Vamos eh तो शियोट देखे तो इसका कलर जो होता है वो किया मिलता है तो आ यह को इसे फ्लोर का सेलेंट में प्लेट है पने नैक्र अक्साइड की बात करें तो इसका मिलता है हमें वह कमिलग है बल्लू ब्लू या फ्रेंच ब्लू या फ्रेंच ब्लू कलर हमें क्या देखने को मिलता है अगर इसकी दूसरा अगर अगर अधर नेंग की बात करें अधर नेंग की बात करें तो अधर नेंग होता है लाफिंग गैस होता ही अशने वाला अशने वाली गैस होती है लाफिंग गैस बोलते हैं इसको ठीक है नेक्ट हम बात करते हैं इसके किसकी टेस्ट की बात करते हैं कि हम कौन-कौन से टेस्ट करेंगे जिससे हमें क्या होगा oxygen का पता लगा सकें कि oxygen की कमी कितनी है कैसे है तो इसके हम बात करें तो इसका हम तीन परकार से टेस्ट करेंगे तो फर्स तक बात करते हैं inspection and observation inspection और observation के दोवारा हम क्या करेंगे हैं एक टेस्ट करेंगे और टुइन हैलेशन का या हम लोग कि देखेंगे हम जी oxygen की मातरा में लोग कितनी है कमी क्या है क्या सिंटम साइन दिखाई देते हैं हमें तो उसकी अगर बात करें अगर किसी पेशेंट को hypoxia हो रहा हो कि यह मैं बता चुका हम hypoxia क्या मिलेगा कि उसके अंदर पेशेंट के अंदर हाइपोक्षिया हो रहा हो तो फर्ष्ट रहेगा रेस्ट लेस्ट लेस्ट अ और शेकेंट अगर बात करें तो सायनोसिस और देखने को देखे तो इर्डिटेशन ठीक है यह साइन समय देखने को मिलेंगे तो अगर साइन देखने को मिलते हैं तो हम्हें ऐसा लगता है कि पेशेंट को hypoxia हो रहा है मतलगती ओक्षियम डिमांड हो रही है ठीक है अब इसके अंदर प्राइवेटी बेस बात करते हैं कि जब कोई पेशेंट है तो अर्लियस्ट साइन जो हाइपोक्षिया का अर्लियस्ट साइन है क्योफियन की डिमांड हो रही है उसका अर्लियस्ट क्या रहेगा अर्लियस्ट साइन ओफ हाइपोक्षिया अर्लियस्ट साइन ओफ हाइपोक्षिया तो अर्लियस्ट साइन क्या रहेगा हाइपोक्षिया अर्लियस्ट साइन क्या रहेगा हाइपोक्षिया रहेगा फर्स्ट रेस्ट लेस्ट नेस्ट क्या रहेगा पेशें नहीं रहेगी यह ह this the most common area अगर बात करें यह किस कंडिशन रहेगा कौंसियस में के संदेगा कौंशियस पेसेंट है उसकी कंडिशन में यह क्या रहेगा। अर्लेस्ट सांस रहेएगा अगर बात करें हम ंकॉंसियस प्एसेंट कि इनकॉंसियस प्रेशेंट हैं उसको रेश्टलेस्थनेस तो उज नहीं सकती तो हमें क्या देखने को मिलेगा साइनो लेगा स।ब्सक्रशीर जी इंपोर्ठेट कि कि conscious patient रहेगा उसके अंदर earliest sign hypoxia में क्या देखने को मिलेगा तो हमें देखने को मिलेगा restlessness और अगर बात करें unconscious patient की तो उसके अंदर क्या साइन देखने को मिलेगा हमें sinus हमें देखने को मिलेगा और इसमें important बात करते हैं, most common side, most common side observe sinus, कौन सी साइट होगी most common, जिस से हमें पता लगाएंगे कि इसको साइनुसिस हो रहा है, कौन सी साइट के अंदर हमें यह देखने को मिलेगा, तो नेल बर्स क्या रहेगा, नेल बर्स के अंदर हमें क्या देखने को मिलेगा, नेक्ट हम बात करते हैं, second, non-invasive procedure, non-invasive procedure क्या होता है, non-invasive procedure होता है, कि इसमें जो हम oxygen चैक करेंगे, वो किसके द्वारा करेंगे, पल्स ऑक्सिमेटर के द्वारा चैक करेंगे, क्या करेंगे, oxygen saturation चैक करेंगे, तो first तो हमारा inspection रहेगा, first तो हमारे inspection रहेगा, किसके द्वारा रहेगा, pulse oximeter, किसके द्वार रहेगा, pulse oximeter के द्वारा, और pulse oximeter से हम क्या करेंगे, observe or to saturation, ठीक है, or to saturation को क्या करेंगे, observe करेंगे, pulse oximeter के द्वारा, और normal or to saturation, normal or to saturation कितनी रहती है, तो 95 to 100% या बोलें तो अबाव 95%, ठीक है, यह हो गए हमारा, और इसमें अगर बात करें, कि correct side, जो हमारा pulse oximeter है, वो correct side कौन सी होगी, correct side कौन सी होगी, जो कि हम उसमें observe करेंगे, किसको, saturation है, तो correct side होगी, lower, lobe of year, year की जो lower lobe होगी, वहापर हम pulse oximeter लगाएंगे, वो हमारी क्या रहेगी, correct side रहेगी, और बात करें, common side की, जो कि हम hospitals में यूज करते हैं, क्या रहेगी, index finger, क्या रहेगी, index finger, जो हम क्या करते हैं, common side रहती, जो हम hospitals में यूज करते हैं, इसी में अगर बात करें, जो हमने pulse oximeter जो क्या index finger में लगाया है, अगर उसकी change करने की duration देखे, time देखे उसका, तो कितना time रहेगा, उसको क्या pulse oximeter को change करनेगा, तो, change pulse oximeter, duration, तो उसका रहेगा, every two hour, हर दो घंटे में क्या करेंगे, हम pulse oximeter को change करेंगे, अलग उंगली के अंदर लगाया जाएगा, अलग finger के अंदर लगाया जाएगा, वो क्यों लगाया जाएगा, prevent ulcers, ulcers होने से, बचाने के लिए क्या करेंगे हम, उसको changes करेंगे, उसका, next हम थर्ड बात करते हैं, जो थर्ड हमारा test हो रहा है, वो क्या हो रहा है, शेकिन हमने non-invasive देखा, और यह देख रहे हैं, invasive, invasive method, invasive method, important है यह, invasive method में क्या होगा, यह क्या होता है, इसके अंदर, यह accurate, इसके अंदर कहा रहता है, accurate method होता है, यह क्या रहता है, accurate method है, क्या है, accurate method है, किसके लिए, for access, or to in blood, accurate method है, किसके लिए, assess करने के लिए, oxygen, किसके अंदर, blood के अंदर, oxygen कितने percent है, किसके अंदर, blood के अंदर कितने oxygen है, उसको assess करने के लिए, क्या है, invasive method, most accurate method है, अब इसमें बात करें इसमें क्या होता है ABG आपने सुना होगा ABG किया जाता है इसका सेंपल लिया जाता है आर्टीरियल सेंपल लिया जाता है जिसके दोवारा क्या होता है ABG एनलाइज किया जाता है उसके अंदर हमाई saturation देखने को मिलती है इसलिए इसको क्या बोलते हैं मोस्ट एकुरेट मेथर होगा तो हमने क्या गया एवी जी कि एवी जी क्या होगा आर्टीरियल कि व्लड गैस अनलाइज थीग ग्लड गैस अनलाइज यह होगा हमारा अगर इसमें दोरी को में हम बात करतें किसकी कि इसमें क्या होता है करेंगे जैसे हि काहां से करेंगे किस्क्नाल मोस्ट म慌 अधे कह तो कासे करते हैं तो वह घरिप रेडियल आर्ट्री रेडियल आर्ट्री को हमने प्रिक किया ठीक है उससे पहले रेडियल आर्ट्री को आपको किर्शन सरों ने पढ़ाया होगा एवीजी एनलाइजिस के अंदर तो हम रेडियल आर्ट्री को अगर प्रिक करेंगे उससे पहले क्या चैक करेंगे बिफोर बिफोर रेडियल आर्ट्री से अगर प्रिक कर रहे हैं उससे पहले हम क्या करेंगे हम उससे पहले करेंगे अल्बनर आर्ट्री होती है जस्त उसके अपोजिट साइड क्या करेंगे अल्बनर आर्ट्री को क्या करेंगे या है OSY एकम है कि फैसलिटी अधर एक क्रांद हो फैसलिये चैक करेंगे और इसमें इस क्या करते हैं जो अल्रायडरि फैसलिटी चैक करतें उस से जाव थे हैं कि एक या आपको refreshed टेस्ट बोलते हैं कि अन्दूर ही ए l10 जिरम क्या कर देखना क्या होता है है एलेंट है तो यह हम क्या करते हैं इसके इन्वेज्जी मैथड होता है जिसके अंदर हम क्या कर रहे हैं कि और तू सेक्ट कर रहे हैं कि इसके अंदर बलड के अंदर कर रहे हैं तो यह हमारा क्या हो गया हो गया इसी में नेक्ट क्लास में हम बात करेंगे तोपिक लेकर दे लेशन देंगे और कॉंप्लिकेशन्स क्या देखने को मिलेगा हमें यह हम क्या करेंगे नेस्ट क्लास हम बात करेंगे ठीक है थैंक्यू